नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Kamal institute of technology, जिसमें बीटेक, डीएलएड और polytechnic के कोर्सेज चलते हैं और ये कानपुर देहात में स्थित है। और कई सारे लोगों के कमेंट्स आए थे इस पे कि सर इसका Review कर दीजिए, एडमिशन लेने से पहले हम कम से कम इस कॉलेज के बारे में जान लें। तो इस कॉलेज का प्लेसमेंट रिकॉर्ड मेरे पास नहीं था तो थोड़ा समय लग गया। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये कॉलेज ऑफर करता है diploma in engineering, three years का कोर्स है और कंप्लीट फीस इसकी जो है करीब करीब चौरासी हजार है, अप्रॉक्स आप नाइन्टी थाउजेंड मान के चलिए। यहाँ पे सिविल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल मेंटेनेंस और मैकेनिकल प्रोडक्शन, ठीक है, ये ब्रांचेस यहाँ पे अवेलेबल हैं। और बीटेक का जो कोर्स है फोर इयर्स का है, अड़तालीस हजार पर ईयर का यहाँ की फीस है। सिविल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल इंजीनियरिंग यहाँ पे अवेलेबल है। और डीएलएड का कोर्स भी यहाँ पे अवेलेबल है जो दो साल का है। इसकी फीस मुझे एकदम क्लियर नहीं पता है। आ जाते हैं फैसिलिटीज पर। हॉस्टल अवेलेबल है बॉयज प्लस गर्ल्स के लिए। जिम इसमें अवेलेबल है, चलता है इस टाइम या नहीं ये पता नहीं है। लाइब्रेरी अवेलेबल है, कम से कम सात हजार आठ बुक यहाँ पर है, ठीक ठाक लाइब्रेरी है। स्पोर्ट एक्टिविटीज आउटडोर इंडोर होती रहती है, जैसे टेनिस, वॉलीबॉल है, फुटबॉल है, ये सब कभी कभार होता रहता है। कैफेटेरिया अवेलेबल है, ठीक है। IT centre भी अवेलेबल है। इवेंट्स नहीं होते हैं, कभी कभार एक आध बार हुए हैं। एनसीसी प्रोवाइड नहीं किया जाता है। ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट जो है अवेलेबल यहां पर है, ठीक। अब बात कर लेते हैं यहाँ के प्लेसमेंट के बारे में। तो यहाँ का जो प्लेसमेंट का रिकॉर्ड है वो काफी हद तक ठीक है और प्राइवेट कॉलेजेस के मुकाबले। देखिए, प्राइवेट कॉलेज अगर मैं बात करूं तो बहुत सारे कॉलेजेस हैं, मेरठ में ही प्राइवेट इंस्टीट्यूट हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं, बहुत सारे हैं, सब में प्लेसमेंट नहीं होता है। ये जो कॉलेज है, जैसे लखनऊ में प्रसाद polytechnic है, उससे कुछ मिलता जुलता कॉलेज आप मान सकते हैं। तो कानपुर में अगर है आपको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलता है तो आप प्राइवेट कॉलेज से कर सकते हैं। और इस कॉलेज का नाम है KIT kanpur dehat, ठीक है। प्लेसमेंट की बात कर लेते हैं तो मेरे पास अभी जो प्लेसमेंट का डेटा है वो ओनली डिप्लोमा कोर्सेज का है, जिसको polytechnic बोलते हैं। सिविल का 40 से 50% हुआ था, इलेक्ट्रिकल का 40 से 50%, इलेक्ट्रॉनिक्स का 40 से 50% और मैकेनिकल का जो यहां से होता है वो 40 से लेके 70% तक होता है, जिसमें मेंटेनेंस का 40 से 70 और प्रोडक्शन का 50 से 70% होता है। और ये जो एनालिसिस है, ये डेटा मेरे पास अवेलेबल है 2020 से लेके 2021 और 2019 से लेके 2020 तक, इन दोनों सालों के डेटा पर ये एनालाइज किया गया है।
अब बात कर लेते हैं, अगर आपको एडमिशन लेना है तो आप इस नंबर पे, दिए हुए नंबर पे double eight five three eight three one nine seven five, इस पे आप कॉल करके एडमिशन की जानकारी ले सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप प्लेसमेंट के बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो यही सेम नंबर प्लेसमेंट सेल का भी है। अगर आपका कॉल नहीं पिक किया जाता है तो आप इनको मेल कर सकते हैं। ईमेल आईडी है info at the rate K I T E D U dot O R G, यहां से आप इसका कंफर्मेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप आपको पता चल गया होगा कि ये कॉलेज ठीक है आपके लिए या नहीं, आप इन सारे रिकॉर्ड्स के साथ इस कॉलेज में जाना चाहते हैं या नहीं। इसके अलावा अगर किसी और कॉलेज के बारे में आपको Review करवाना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.